एक हरे भरे जंगल में एक मेहनती चींटी और एक आलसी टिड्डा रहते थे। गर्मियों के दिन थे। दिन भर चींटी अपनी काम में जुटी रहती, अनाज और खाना इकट्ठा करती। उसकी मेहनत देखकर टिड्डा अक्सर हंसता था। एक दिन टिड्डा ने देखा कि चींटी बेतहाशा काम कर रही है। वह उसके पास गया और बोला, चींटी भाभी, तुम हमेशा काम में क्यों लगी रहती हो? देखो, आज मौसम कितना सुहावना है। चलो, गाते हैं और नाचते हैं। चींटी ने उसे समझाने की कोशिश की, टिड्डा, सर्दी आने वाली है, हमें अपने लिए खाना इकट्ठा करना चाहिए। लेकिन टिड्डा ने उसकी बात नहीं मानी और मौज में रह गया। जैसे जैसे गर्मियां बीतने लगीं, चींटी ने अपने लिए बहुत सारा खाना इकट्ठा कर लिया। वह अपने घर में आराम से बैठकर सर्दी का इंतजार करने लगी। दूसरी ओर टिड्डा मस्ती में अपने गीत गाता रहा, बिना किसी चिंता के। फिर अचानक सर्दी का मौसम आ गया। ठंड ने जंगल को अपनी चादर में लपेट लिया। टिड्डा अब ठंड से कांप रहा था और खाने की तलाश में इधर-उधर दौड़ रहा था। कुछ दिनों बाद भूख और ठंड से परेशान होकर टिड्डा चींटी के पास गया। उसने दरवाजा खटखटाया और कहा, चींटी भाभी, मुझे बहुत भूख लगी है, क्या आप मुझे थोड़ा खाना दे सकती हैं? चींटी ने उसे दरवाजा खोला और कहा, मैंने तुम्हें पहले ही चेताया था, लेकिन तुम मेरी बातों पर ध्यान नहीं देते। मैं तुम्हें खाना दे सकती हूँ, लेकिन तुम्हें यह समझना होगा कि मेहनत जरूरी है। टिड्डा शर्मिंदा होकर बोला, मुझे माफ कर दो, मैंने गलती की। मैं अब समझ गया हूं कि आलस्य का क्या परिणाम होता है। चींटी ने टिड्डे को थोड़ा खाना दिया और कहा, सीख लो, सर्दी के मौसम में आराम से बैठने से कुछ नहीं होगा, मेहनत करना जरूरी है। टिड्डा ने आश्वासन दिया कि वह अगली बार मेहनत करेगा और अपने काम में लापरवाह नहीं होगा। दाई नैतिक मेहनत का फल मीठा होता है। जो मेहनत करते हैं वही सफलता प्राप्त करते हैं। इस प्रकार टिड्डा ने अपनी गलती से सबक लिया और अगले साल से मेहनत करने का प्रण लिया।